हेलो गाइज, वेलकम टू फिल्म एक्स्प्लेन इन हिंदी आज मैं आपके लिए एक ऐसी मूवी लेके आया हूँ जिसमें एक ववरत अपने हवस को बुजाने के लिए अपने पेशन्ट का इस्तमाल करती है आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दू इस मूवी को डारेक्टर ने तीन पार्ट में डिवाइड किया है और इस मूवी में बहुत ही कम बात्चित दिखाई गई है पार्ट वन की शुरुवात होती है और हमें एक कमरा दिखाया जाता है जहाँ एक गौरत आती है जिसका नाम चेरोलेट होता है जो एक डॉक्टर होती है जो यहाँ पे एक रूम रेंट पे लेने के लिए आती है और उसे वो रूम पसंद आ जाता है आगे हमें वो उस रूम के मालकिंग को पैसे देते दिखाई जाती है फिर वो फ्रेश होके वहाँ से अपने बेटे को लेने स्कूल पहुंच जाती है आगे हमें दिखाया जाता है कि वो अपने बेटे को स्टोरी सुना रही होती है उसके बेटे का नाम बेंजामीन होता है फिर वो अपने बेटे को सोने को कहके वहाँ से चली जाती है दूसरे दिन सुबह हमें दिखाया जाता है कि वो और उसका हस्बेंड बातचीत कर रहे होते है उसके हस्बेंड का नाम मैक्स होता है और वो अपने हस्बेंड को बताती है कि मुझे इस 23 तारिक को WPFT पे जाना है तो क्या तुम बेंजमिन को स्कूल से लेकर आओगे और मैक्स कहता है ठीक है फिर हमें वो दोनों इंटिमेट होते दिखाये जाते है अगले दिन चेरोलेट हस्पिटल में काम करती दिखाये जाती है तब ही वहाँ पे कमपॉंडर आता है और उसे कहता है कि एक पेशन्ट आपका इंतिजार कर रहा है वो कहती है ठीक है मैं आती हूँ और फिर वो हमें उस पेशन्ट के पास जाती दिखाये जाती है और आगे हमें वो दोनों इंटिमेट होते दिखाये जाते है फिर वो फ्रेश होके वहाँ से चली जाती है और स्कूल में बच्चों को लेक्चर देती दिखाई जाती है दूसरे दिन हमें वो हस्पिटल के एक पेशंट का इलाज करते दिखाई जाती है और अगले ही सीन में वो दुनों हमें इंटिमेट होते दिखाई जाते है अगले सिन में हमें वो फिर से एक और पेशन्ट के साथ इंटिमेट होते दिखाई जाती है जरा सलिय अपने भूग को मिठने के लिए अपने पेशन्ट का इस्तमाल करती है और मुवी के स्टार्टिंग में जो रूम लेते हैं ये दिखाई जाती है वो इन सब चीजों के लिए ही होता है और वो अपने स्पेम के साथ पी रोज इंटिमेट होती है जिससे उसे इस पे शक ना हो अगले सिन में चैरूलेट और मैक्स अपने बेटे बेंजम इनके साथ खेल रहे होते है फिर हमें वो दोनों इंटिमेट होते दिखाई जाते है और अगले सिन में हमें वो एक बुटे आदमे के साथ इंटिमेट होते दिखाई जाती है आगे वो हमें कहीं बाग के जाते हुए दिखाई जाती है जरासल वो स्कूल में बेंजम इनके टीचर से मिलने जाती है जहां मैक्स पहुंच चुका होता है पर ये लेट हो जाती है अगले सिन में वो हमें कीचर में काम करती दिखाई जाती है तभी वहाँ Max आता है और पूछता है तुम आ रही हो ना और वो कहती है हाँ जरासल Max एक आर्टिटेक होता है और वो चेरोलेट को अपना काम दिखाने के लिए बुलाता है आगे हमें चेरोलेट किसी construction site पे दिखाई जाती है तभी वहाँ Max आता है फिर वो हमें building के अंदर दिखाई जाती है और जब वो वापस जा रही होती है तभी वहाँ पे उसे एक आदमी काम करता दिखाई देता है वो उसकी तरफ देखती है और वो आदमी कहता है क्या तो मुझे नहीं पहचानती जला सल ये चेरोलेट का एक patient रह चुका होता है जो इसके साथ intimate भी हो चुका होता है और वो आदमी जब उसका हाथ पकड़ता है तो चेरोलेट चिलाने लगती है और चेरोलेट को गुसा आ जाता है और वो उसके मुझे गुसा मार देती है पर जब चेरोलेट को दुख होता है तो वो उसके पास जाती है और फिर से उसके मूपे गुसा मार देती है और तब ही वो बेहोश हो जाती है अगले सिंग में हमें वह स्पिटल में बेहोश दिखाई जाती है उसके पास मैक्स बैठा होता है तब ही चेरोलेट को होश आता है और इस movie का part 2 शुरू होता है अगले सिन में हमें एक गर दिखाया जाता है जहां चेरोलेट किसी लेडी के साथ बैटी होती है तब ही वो कहती है हम कल मिलेंगे और वो लेडी जब चेरोलेट को गेट तक छोड़ने जाती है तो चैरोलेट कहती है ये वक्त उसके लिए भी मुश्किल है और मेरे लिए भी उसे अब मुझ़ पे बरोसा नहीं है अगले दिन फिर से वो उस लेड़ी के गर उसके साथ दिकाई जाती है और वो लेड़ी उससे पूछती है नई दभाई कैसी चल रही है और चेरोलेट कहती है मुझे पता नहीं मुझे कैसा मैसूस करना चाहिए और वो लेड़ी पूछती है क्या हम शुरू करे और चेरोलेट कहती है हाँ जरासल ये लेड़ी मनोचिकित सक है और पार्ट वन के उस आच्छे के बाद मैक्स को सब पता चल चुका होता है जिस वज़ा से चेरोलेट अपने फैमिली को बचाने के लिए अपना इलाज करवाना शुरू करती है अगले सिन में हम में चेरोलेट और मैक्स उस लेड़ी के सामने बैटे दिखाये जाते है तभी वो लेड़ी पूछती है क्या आप मैक्स और जिन आदमियों का अपने कमरे में बुलाया था उनके बीच का डिफरेंस बता सकती है और चेरोलेट कहती है ये दोनों अलग है मैक्स एक अच्छा इंसान है और उसको छूना मुझे अच्छा लगता है फिर मैक्स कहता है तो फिर तुमने वो रूम रेंट पे क्यों लिया और चेरोलेट खामोशी रहती है अगले दिन फिर से वो उस लेड़ी के सामने बैठे होते है तभी चेरोलेट कहती है मेरे पेट पे किसी का हाथ था और तभी मुझे लगा कि मैं अकेली नहीं हूँ वो बड़ा और अजिब था तभी वो लेड़ी पुछती है और उसका चेहरा और चेरोलेट कहती है मैंने उसका चेहरा नहीं देखा मैं उसके बाहों के बाल देख रही थी फिर वो लेड़ी पुछती है आपने ऐसे लोगों को क्यों चुना जिसके बाल बड़े थे एक के नाक पर चोट लगी थी किसी के नाखुन बड़े थे और चेरोलेट कहती है मुझे इसका जवाब नई देना चाहिए क्योंकि इससे जादा ही होगा आके वो हमें बहार आके बैठी हुई दिखाई जाती है और तब ही अचानक वो हसने लगती है अगले दिन वो कोट के बाहर बैठ जाता है जहां पर चेरोलेट बेड़ पर बैठी होती है और वहां पर मैक्स भी होता है जरासल उसे दिमाप्ती बीमारी होती है जिसके वज़ा से उससे डॉक्टर की जॉब से निकाल दिया जाता है और वो बीमार है यह जानके मैक्स भी उसे माप कर देता है तब ही क्या में उसके नजर पड़ती है और वो सोच में पड़ जाता है अगले दिन चेरोलेट जब Hijkos की साइट देखने जाती है तो सीकरीटि में उसके कहता ही यहां को यह नहीं है पर चेरोलेट उसे पूछती है क्या मैं अंदर जा सकती हूं और सीकरीटि वाला उसे जाने देता है जब Max घर आता है तो वो चेरूलेट को ढूनता है पर उसकी नौकरा ने उसे बताती है कि मेम बाहर गई है तो Max पूझता है कि क्या वो रोजा के लिए बाहर जाती है और नौकरा ने कहती है हाँ रात को जब Charolette और Max intimate हो रहे होते है तब Charolette की आँखे बंद होती है और जब Max की नजर उस पे पड़ती है तो वो कहता है मेरे सामने देखो और वो गुसे में वहाँ से चला जाता है और दरवाजा बंद कर देता है जड़ासल Max को Charolette पे अभी भी शक होता है और वो उस बात को अभी तक भूला नहीं पाया होता है अगले दिन जब Charolette गर से निकलती है तो Max उसका पीछा करता है और Charolette जब उस साइट पे जाती है तो Max पीछे पीछे जाता है और जब वो उपर जाता है तो उसे Charolette वहाँ कोने में बैठे दिखाई दीती है और Max मन ही मन में रिग्रेट करता है अगले सिन में दिखाया जाता है कि Max उस बात को लेके रात को सो नहीं पाता दूसरे दिन वो दोनों बच्चों के साथ खेलते हुए दिखाया जाते है पर रात को जब वो साथ में होते तब Max दुखी होता है और कहता है कि कभी कभी में भूल जाता हूँ कि तुम कौन हो और अगले सिन में Charolette और Max साथ में एक ट्रिप्टे जा रहे होते है और इस मूवी का अंत यहीं हो जाता है इस मूवी का नाम Brownian Movement है जो 2010 में रिलिज होई थी हाला कि इस मूवी को IMDB पे 4.9 स्टार मिले हैं पर कुछ लोगों का मानना है कि ये मूवी बहुत ही complicated है जिस वज़ा से ये लोगों को समझ नहीं आई बाकि आप कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताना कि ये मूवी आपको कैसी लगी